अंतराश्ट्रिय बाग दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा वन्यजी प्रीमियों, विशेश रूप से बाग संरक्षन के प्रति उत्साही लोगों को बधाई विश उस्तर पर बागों की 70 प्रतिशत से अधिक आबादी का घर, हम अपने बागों के लिए सुरक्षित आवाज सुनिश्चित करने और बागों के अनुकूल पारिस्तिति की तंत्र को पोशित करने के लिए अपनी प्रतिबधता दोहराते हैं कोरोना संक्रमन की संभावित तीसरी लहर से संभल कर रहने की हिदायत व्यक्ति एक दूसरे को भले ही दे रहे हो लेकिन संभल कोई नहीं रहा कोरोना से बचाव के नियम गली, चौराही, सारवजनिक्स थलों पर मजाक बन चुके हैं चहरे पर बिना मास्क लगाए लोग एक दूसरे से गलबहियां करते हुए आसानी से नजर आ रहे हैं कोरोना की संभावित तीसरी लहर को दूसरी से भी बहुत अधिक खतरनाक माना जा रहा है जानकारों के मुताबिक रूप बदल चुका वाईरस अब कम दिन में बहुत ज्यादा प्रभाव डालेगा, जिससे निपटना आसान नहीं होगा उत्तर प्रदेश में बुधवार को कोरोना वाईरस से संक्रमित मरीजों की संख्या में करीब धाई गुना बड़ो तरी हुई प्रदेश में 89 नए रोगी मिले इसमें से 35 मरीज अकेले कानपूर में ही सामने आये, जबकि एक दिन पहले मंगलवार को यहां केवल दो रोगी सामने आये थे कानपूर में बुधवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात का कार्यक्रम था उनसे मिलने वालों की सूची में शामिल 5 लोग भी कोरोना पॉजटिव पाई गए फिलहार एक दिन में इतनी बड़ी संख्या में रोगी बढ़ने से अधिकारियों में खलबली मच गई निर्वाचन आयोग ने बुधवार को अगले साल पांच राजियों उत्तर प्रदेश, उत्तर आखंट, पंजाब, गोव व मनिपूर में होने वाले विधानसभा चुनावों की तैयारियों की समीक्षा की इस दोरान राजियों के मुख्य चुनाव अधिकारी चलियों मौजूद रहे केंद्र सरकार उत्तर प्रदेश के 152 रेलवे स्टेशनों को आदर्श स्टेशन बना रही है इसके लिए रेलवे मंत्राले चिनहित स्टेशनों को विक्सित करने का काम शुरू कर चुका है और ज़्यादातर स्टेशन तैयार हो चुके हैं बचे हुए रेलवे स्टेशन उपर काम अगले साल तक पुरा हो जाएगा आदर्श बनाए जा रहे स्टेशनों में मादन सुविधाएं उपलब्द कराई जा रही है इनके विक्सित होने के बाद पैसेंजरों को काफी सुविधा होंगी देश में पहली बार व्यापारियों की जंगरना होगी इसके जरिये व्यापारियों के लिए नीतियां, ट्रेड विक्सित करने और वेलफेर स्कीन तयार की जाएगी वारानसी से इसकी शुरुआत हो गई है इसके बाद कानपुर, लखनव सहित अन्य शहरों का नंबार आएगा अभी तक कारुबारियों की संख्या जानने का मुख्या आधार GST रेजिस्ट्रेशन है इसके बाद खादय एवं औश्थी प्रशासन द्वारा दिये जाने वाले फूड लाइसेंस की संख्या को भी जोडा जाता है अब व्यापारियों की अलग से जंगरना होगी व्यापारियों की जंगरना का मुख्य कमांड सेंटर डिपार्टमेंट औफ प्रमोशन एंड इंटर्नल प्रेड है विभाग ने यूपी से इस अभियान का आरंब कर दिया है जेवर इंटनेशनल एयरपोर्ट का शिलान्यास अगस्ट के तीसरे सप्ताह में होगा प्रशासन की ओर से एयरपोर्ट के लिए अधिग्रहित भूमी को पूरी तरह खाली करा लिया गया है अगले सप्ताह तक नोईडा इंटनेशनल एयरपोर्ट लिमिटिग को भूमी का कबजा सौंप दिया जाएगा जूरिक इंटनेशनल एयरपोर्ट एजी के साथ दो शेशन उबंद भी दस अगस्ट तक हो जाएंगे शिलान्यास की तिथी का एलान जल्द हो सकता है बेश के सबसे बड़े एयरपोर्ट की नीव रखने के लिए प्रधान मंत्री जेवर आएंगे शिलान्यास कार्यक्रम साइट पर ही होने की संभावना है यूपी के मिरजापूर के प्रसिद बिंध्यवासनी मंदिर में एक अगस्त को बिंध्या कोरिडोर का शिलान्यास हिंद्रिय ग्रह मंत्री अमित शाह करेंगे कार्यक्रम में मुख्य मंत्री योगी आधित्यनाथ भी साथ मौजूद रहेंगे 288 करोड की 90 योजनाओं की मिलेगी सौगात, कोरिडोर के परिक्रमा पत्त का निर्मान, दो रोपवे टोक्यो उलम्पिक के साथवे दिन भारत ने अच्छी शुरुआत की, स्टार बैड्मिंटन खिलाडी पीवी सिंधू ने महिला सिगल्स के अंतिन सोलह मुकाबले में डैन्मार्क की मिया को हराकर अंतिम आर्ठ में जगह बनाई अब सिंधू का मुकाबला यामागुची से होगा, वही भारतिया पुरुष हो की टीम ने मौजुदा उलम्पिक चैंपियन अर्जेंटीना को तीन एक से हराकर क्वाटर फाइनल में दस्तक दी जबकि अतनू दास्तिरंदाजी में पुरुषों की व्यक्तिगत स्पर्धा में अंतिम आर्ठ में पहुंच गए हैं वहीं बॉक्सर सतीश कुमार ने 91 किग्रा भार वर्प के क्वाटर फाइनल में जगह बनाई अवेंद कोईला खननन और कारोबार के मामले की जांच कर रही CBI की टीमों ने ECL के 5 अधिकरियों के UP, बंगाल और ओरेसम इस्थित आवास और कार्याले सहित कुल 15 जगहों पर एक साथ छापे मारी की ECL के GM, पूर्ग GM, एजेंट, उप सुरक्षा प्रमुक, सुरक्षा निरीक्षक के आवास वा कार्याले पर छापे CBI सुतरों के अनुसार बड़ी संख्या में कागजात जबत किया गया है आगामी दिनों में पूछताच के लिए सभी को बुलाया जाएगा आतन के अलकायदा मॉड्यूल की जाँच अब एनाए करेगी एनाए को मामले की जाँच सौपी गई है ग्रेम अंत्राले ने जाँच ट्रांसफर का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है अब तक UPATS मामले की जाँच कर रही थी लेकिन आब यह जाँच एनाए करेगी लखनव से अलकायदा के आतनकी मॉडल अंसारूल गजवातपल का खुलासा किया था इसके साथ ही दो आतनकीओं को भी गिरफतार किया था जमीन के नाम पर धुखाधरी हो रही है लोगों को इस तरह के फ्रॉट से बचाने के लिए डियम गौतम गुद्धनगर ने अलज जारी किया है खास्तोर से नॉडा और ग्रेटर नॉडा में जमीन खरीदने से पहले दो विभागों से इनोसी लेनी होगी डियम ने चिताया है कि भूमाफिया खेती की जमीन को आवासिये बता कर बेच रहे हैं जो गेर कानूनी है ऐसी जगह प्लोट और मकान बना कर बेचे जा रहे हैं जहां बाड का पानी आने पर जान माल का ज्यादा नुकसान हो सकता है प्रशासन ऐसे भूमाफियाओं के खिलाफ लगातार कारवाई भी कर रहा है मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों के दोरान यूपी के कई इलाकों में कहीं भारी तों कहीं बहुत भारी बारिश होने का अलग जारी किया है मौसम विभाग के अनुसार 29 जुलाई को अलीगर, मथुरा, फिरोजाबाद, कानपुर नगर, कानपुर देहात, हाथ्रस और आसपास के इलाकों में भारी बारिश हो सकती है इसके अलावा शाहजहापुर और बहराइच और आसपास के इलाकों में बहुत भारी बारिश होने की संभावना है लखनाउ में भी होगी बारिश लखनाउ थाना चिनहत वादी द्वारा स्वन्य लूट कराकर पुलिस को गुमराह करने हेतु लूट का अवियोग पंजिकरित कराने वाले के साथ साथ खटना कारित करने वाले शुन्य तीन नफर अवियोगत की गिरफतारी वा बरामगी के संबंध में डीसीप द्वारा दी गई बताया गया इसमें कुल मिलाके अभी तक की अभुद ग्रतार किये गये हैं का नाम विकास रावत उतकबर 23 वर्ष रवी वर्मा उर्फ देवा 20 वर्ष और सशांग जैस्वाल करीब 23 वर्ष है सशांग जैस्वाल इस केस में वादी था ये मॉडल शॉप में काम करने वाला कर्वचारी है इसका इंवॉल्मेंट शुआ से इसको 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 श्रक्त था और भी हम लोगों ने अपने मतर्ट से जब इसमें जैनकारी की और गैराही से जब इस पर तक्तीश की गई तब पदाचला की सशांग जैस्वाल इसका मास्टर माइंड है इसके साथ दो लोग और अधार रुपय अभी तक बरामत कर लिए हैं दो तमच्चे बरामत हुए हैं कार्तूस बरामत हुए हैं मुबाइल फोंग और घटना में प्लोग की गई बोट साइकल इत्ती बरामत भी कूप कर ली गई है जो दो वांजित अब्लुद हैं उनकी विश्रिक यवतारी की जा शॉप पर दूसरा माँ पर कलेक्शन का एजन का काम करता है इंडों के मास्टर माइन से ही पुरी गटना काइट किया गया था इसमें सभी अधर नाम पबाश माच उक्ति एंधिक अफ्तार रहें दो वांचित इंग उनकी बराद कर दो एक आपकार बाद आएंज पर लेट झाल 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 झाल